नमस्कार साथियों, ये हमारा एक एलजी का Package Package AC का कंडेंसर मोटर है और इसका मॉडल नंबर है four six eight one eight two zero one zero six A, जो टू ट्वेंटी वोल्टेज है, सिक्सटी हर्ट्ज और one point one point eight ampere लेता है, जिसमें कैपेसिटर पंद्रह एम एफ डी का लगता है, ठीक है, और इसका आर पी एम है एक हज़ार पचास। देखे होंगे कि जब ये मशीन जब ख़राब मशीन पे जब ये हाई प्रेशर हाई प्रेशर का जब इशू आता है तो ये अधिकतर मशीनों में पंखे ख़राब होते हैं। तो चलो बेयरिंग अगर ख़राब है तो आसानी से दिख जाता है पंखा घुमाने के बाद, लेकिन अगर वाइंडिंग से वाइंडिंग से रिलेटेड कोई इशू है तो चेक करना बड़ा समस्या होती है। तो इस वीडियो में हम ये जानेंगे कि जब वाइंडिंग से रिलेटेड कोई इशू हो इस मोटर में तो हम कैसे उसको चेक करेंगे। आप देख सकते हैं इसकी तस्वीर में हमने वायरिंग वायर का जो कलर है, कलर कोड है, मैंने मेंशन कर दिया है, ऑरेंज, ब्राउन, ब्लैक और येलो। इसमें हमारा पहला स्टेप आता है पावर सप्लाई का। जब भी इस तरह का मोटर जब चेक करें पैकेज एसी पे, तो पहले ये चेक करें कि इस पहले ये चीज़ आपको कंफर्म होना चाहिए कि जो पावर सप्लाई है वो ब्लैक और ऑरेंज से होकर जाती है, जिसकी सप्लाई 220 वोल्टेज होती है। इसमें हमारा दूसरा स्टेप आता है येलो और ब्राउन। येलो और ब्राउन हमेशा कैपेसिटर पर जाता है जो 15 एम एफ डी का होता है। तीसरा वाइंडिंग टेस्ट आता है। वाइंडिंग टेस्ट का हमारा तीसरा नंबर आता है। ब्राउन हो, ब्लैक हो, ऑरेंज हो या येलो हो, इसमें से कोई कलर लेके और बॉडी का अर्थिंग, बॉडी का अर्थ जो मोटर का बॉडी वाला अर्थ है, इन दोनों पे हम क्लैंप मीटर से चेक करते हैं तो इसमें क्या हमको शो करना चाहिए, नो ओम्स विदाउट कंटिन्यूटी, यानी कोई ओम्स भी नहीं आना चाहिए और ना ही को, कोई कंटिन्यूटी शो करना चाहिए। तो ये हमारा वाइंडिंग टेस्ट का पहला स्टेप है जो तीसरे नंबर पे है। वाइंडिंग टेस्ट का चौथा नंबर है हमारा, ब्लैक हो और ऑरेंज। ब्लैक और ऑरेंज वायर पे जब हम क्लैंप मीटर से जब कंटिन्यूटी चेक करेंगे तो उस टाइम हमको 24.4 ओम्स शो करेगा विदाउट कंटिन्यूटी। ओम्स तो शो करेगा लेकिन कंटिन्यूटी आपको शो नहीं करेगा। वाइंडिंग टेस्ट का पांचवा ऑप्शन आता है हमारा, ब्राउन वायर हो या येलो वायर हो। ब्राउन और वे येलो वायर को दोनों दोनों पे हम क्लैंप मीटर से चेक करते हैं तो इन दोनों के बीच 35.8 ओम्स आएगा विदाउट कंटिन्यूटी। इसमें भी कंटिन्यूटी नहीं शो करेगा, यानी बजर नहीं बजाएगा क्लैंप मीटर का।
वाइंडिंग टेस्ट का छठवां ऑप्शन आता है, ब्लैक वायर हो और ब्राउन वायर हो, इन दोनों पे हम क्लैम्प मीटर से जब टेस्ट करेंगे तो 24.4 ओम्स आएगा विदाउट कंटिन्यूटी। इस पर भी कंटिन्यूटी आपको शो नहीं करेगी। वाइंडिंग टेस्ट का सातवां ऑप्शन आता है, येलो वायर हो और ऑरेंज वायर हो, इन दोनों को आपस में क्लैम्प मीटर से जब चेक करते हैं तो इस पर 35.8 ओम्स आएंगे, आएगा विदाउट कंटिन्यूटी। इस पर भी विदाउट कंटिन्यूटी, यानी इस पर भी बजर नहीं बजेगा, सिर्फ आपको ओम्स शो करेगा। वाइंडिंग टेस्ट का आठवां नंबर आता है हमारा, येलो हो और ब्लैक हो, इन दोनों पे जब हम क्लैम्प मीटर से जब कंटिन्यूटी चेक करेंगे तो इस टाइम हमारा 11.5 ओम्स हमारा शो करेगा, लेकिन इसमें कंटिन्यूटी आपको शो करेगा। हालांकि ये अपोजिट आ जाता है, अपोजिट में वायर हो जाता है। वाइंडिंग टेस्ट का हमारा नौवां नंबर है, ऑरेंज हो और ब्राउन हो, इन दोनों पे हम क्लैम्प मीटर से जब चेक करते हैं तो 0.2 ओम्स शो करेगा विथ कंटिन्यूटी, इसमें भी कंटिन्यूटी शो करेगा। तो इस तरीके से आप पैकेज एसी पे जब मोटर का मोटर मोटर के वाइंडिंग से रिलेटेड कोई इशू है तो आप इस तरीके से स्टेप बाय स्टेप चेक करके मोटर को आ, मोटर में क्या ख़राब है आप इस चीज़ का फाइंड आउट कर सकते हैं।